हे एवरीवन, तो आज हम शेयर करने जा रहे हैं एक बहुत ही टेस्टी मिठाई की रेसिपी। ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा इजी है और बहुत ही कम टाइम में बनाकर रेडी कर सकते हैं फ्रेंड्स, और इसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। तो आप एक बार बना लेंगे ना तो आपको ये बार बार बनाने का मन करेगा। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है मिठाई। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए इसे हम बना लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे एक पैन ले लिए हैं और पैन में डालेंगे यहाँ पे एक कटोरी दूध। तो यहाँ पे मैं मलाई के साथ यहाँ पे मैं ऐड की हूँ। तो आप चाहें तो यहाँ पे फ्रेश मलाई ऊपर से भी अलग से भी इसमें डाल सकते हैं। तो मैं मलाई और दूध एक साथ ही डाली हूँ और उसके बाद इसमें आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से उबाल आ चुका है। और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे चीनी। तो इसमें हम तीन चम्मच डालेंगे चीनी और यहाँ पे गैस का फ्लेम हम लो करके यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो चीनी को अच्छे से हम इसमें घोल लेंगे, मतलब मेल्ट कर लेंगे और स्पैचुला से इस तरीके से हम चला लेंगे। तो ये बहुत ही जल्दी से ये चीनी है ना घुल जाती है दूध में। तो इस तरीके से उबाल आ चुका है और अच्छे से, और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें हम डाल देंगे इलायची। तो इलायची में हरी इलायची को कूट करके यहाँ पर मैं डाली हूँ। अगर आपके पास हरी इलायची का पाउडर हो ना वो भी आप डाल सकते हैं। तो इस तरीके से मैं डाल करके अच्छे से मैं मिक्स कर ली हूँ। और उसके बाद यहाँ पे हम डाल रहे हैं आधा कप मिल्क पाउडर। तो फ्रेंड्स आप किसी भी ब्रांड का मिल्क पाउडर आप ले सकते हैं। तो आपको यहाँ पे लो फ्लेम करने के बाद आपको थोड़ा थोड़ा डालते हुए आपको चलाना है। आपको एक बार में नहीं डालना है, नहीं तो इसमें लंग्स पर मतलब पड़ जाएगा और गुठलियाँ पड़ जाएगा फ्रेंड्स। तो इसी तरीके से आपको डालने के बाद थोड़ा थोड़ा डालने के बाद आपको चला लेना है। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे मैं अच्छे से मिक्स कर ली हूँ, आप देख सकते हैं।
तो फ्रेंड्स।
और आपको यहाँ पे लगातार मिक्स करते रहना है, आपको यहाँ पे बिल्कुल रुकनी नहीं है, नहीं तो ये बहुत ही जल्दी दूध है ना वो जल जाएगा, पैन में चिपक जाता है। तो आपको इसी तरीके से चलाते रहना है। और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे सूजी। तो यहाँ पे मैं कच्चा सूजी ऐड कर रही हूँ तीन चम्मच। तो मैं यहाँ पे तीन चम्मच ही कर रही हूँ ऐड। और आपको यहाँ पे लो फ्लेम करने के बाद आपको सूजी को एक, एक, एक से डेढ़ मिनट के लिए आपको पकाना है, ताकि ये सूजी है ना अच्छे से ये पक जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर ली हूँ और आपको यहाँ पे लगातार चलाते रहना है। फ्रेंड्स ये मिठाई बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी होती है, बहुत ज़्यादा यमी बनती है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। आपको कभी भी मीठा खाने का मन हो तो आप इजीली इसे बना करके खा सकते हैं। और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और बहुत ही झटपट में बन के रेडी हो जाता है। तो ये देख ही सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे से यहाँ पे मैं मिक्स कर दी हूँ और आपको यहाँ पे लगातार चलाते रहना है। और यहाँ पे एक से डेढ़ मिनट हो चुका है और सूजी भी है ना अच्छे से पक चुकी है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये पक चुकी है और इसी तरीके से हम चला लेंगे। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें हम डाल देंगे आधा कप नारियल का बुरादा यानी डेसिकेटेड कोकोनट। तो इस तरीके से हमको इसको भी आपको एक बार में नहीं डालना है, आपको थोड़ा थोड़ा डालने के बाद आपको अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर लेना है। तो इस तरीके से मैं डाल दी हूँ। और यहाँ पे आपको हाई फ्लेम यहाँ पे अभी भी नहीं करना है, आपको यहाँ पे लो फ्लेम पे ही सभी चीज़ों को अच्छे से पका लेनी है।
और जैसे जैसे आप चलाएंगे ना ये बहुत ही जल्दी ये बाइंड होना शुरू हो जाता है फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं जैसे नारियल का बुरादा आप डालिएगा ना बहुत ही जल्दी ये एक डो के फॉर्म में आना शुरू हो जाता है। तो इस तरीके से हम चला लेंगे और आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा इसमें खुशबू आने लगा है। तो इसी तरीके से हम चलाते रहेंगे, तब तक चलाएंगे जब तक ये डो के फॉर्म में नहीं आ जाता। और आप देख सकते हैं ये डो के फॉर्म में आ भी गया है बहुत ही जल्दी। तो अभी हम एक मिनट के लिए हम और इसको क्या करेंगे, चला लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये बिल्कुल रेडी हो गया है, आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके रेडी होती है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और ऑफ करने के बाद हम हमको आपको चलाते रहना है, नहीं तो ये अभी पैन गर्म होता है तो ये मतलब जल जाएगा। तो यहाँ पे एक प्लेट में हम निकाल दिए हैं और अच्छे से यहाँ पे ठंडा हो चुका है। तो पाँच मिनट के लिए आपको छोड़ देनी है ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए। उसके बाद हम यहाँ पे मोल्ड ले लेंगे एक, आपके पास छोटा सा कटोरी हो भी आप ले सकते हैं। तो ये मैं मोल्ड में बनाने वाली हूँ और इसे बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बन के रेडी हो जाता है। तो यहाँ पे घी या ऑयल आपको थोड़ा सा लगा लेनी है और लगाने के बाद आपको यहाँ पे जो मैं डो बनाई थी ना उसको आपको डाल करके और अच्छे से चम्मच से इस तरीके से सेट कर लेनी है और बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बन के रेडी हो जाता है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से किनारे का जो है ना बहुत ही अच्छे से आपको दबाना है। तो ये देखिए कितना प्यारा सा डिज़ाइन बन के रेडी हो गया है और बहुत ही सुंदर लग रहा है देखने में फ्रेंड्स। तो इसी तरीके से मैं सभी मिठाई को एक एक करके सभी मिठाई को बनाकर यहाँ पे मैं रेडी कर ली हूँ। और उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा डेकोरेट की हूँ और केसर के धागे से। तो केसर जो है ना मैं दूध में पहले ही भिगो के रखी हुई थी, तो उसमें से थोड़ा कलर आ जाता है ना येलो, तो वो मैं थोड़ा सा डेप डेप कर ली हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं लग रहा है कि फूड कलर मैं यहाँ पे लगाई हूँ, तो ये फूड कलर नहीं है, ये मैं पिस्ता भिगोई थी दूध में, वही है। और थोड़ा सा चांदी वर्क मैं लगाई हूँ थोड़ा सा सुंदर दिखने के लिए। और मैं आपको दिखाऊंगी तोड़ के कितना सुंदर बनके रेडी हुई है। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching.